Doing well. तो जैसा कि आप आज देख सकते हो, हम लोग कवर करने वाले हैं SSC CGL 2023 में पूछे गए जितने भी Tier-1 के क्वेश्चंस हैं। तो आज हम जो क्वेश्चंस करेंगे वो होने वाले हैं biology के क्वेश्चंस। तो स्टे ट्यून्ड और आगे तक की वीडियो कंप्लीटली देखिएगा, क्योंकि इसमें बहुत सारे क्वेश्चंस इस बार बहुत कंसेप्चुअल क्वेश्चंस थे, बहुत डीप कंसेप्ट से पूछे गए थे। तो मैक्सिमम क्वेश्चंस ऐसे थे जो हमने क्लासेस में कवर कर रखे थे, बट कुछ क्वेश्चंस ऐसे थे जो I think बनाए ही इस पॉइंट ऑफ व्यू से गए थे कि जिनका biology का बैकग्राउंड नहीं है वो अटेम्प्ट नहीं कर पाएंगे। So don't worry, let's start the video. लेकिन वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं, एक सेकंड, एसएससी के रिगार्डिंग सबसे पहले अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इसी के साथ हमारा जो टेलीग्राम पे चैनल है at the rate R B underscore S, आप उसको सर्च करके आप टेलीग्राम को ज्वाइन कर सकते हैं, सो that आपको सारी PDFs timely hand to hand मिल जाएंगी। इसी के साथ प्लेलिस्ट हमने बना दी है यूट्यूब पर, तो एक बार ज़रूर जाके प्लेलिस्ट को विजिट करिए। जैसे ये मंथली करंट की प्लेलिस्ट है, इसी के साथ कंप्यूटर की अलग बना दी है 2.0, biology crash course, GK crash course, GS crash course, current affair, सबकी प्लेलिस्ट बना दी है। तो टाइमली प्लीज जाकर चेक करिए so that you don't miss out on any video. इसी के साथ हमारा ऑफिसर बैच, जो कि बहुत रिकमेंडेड बैच है from the point of view of upcoming examination, जिसमें आपके सारे सब्जेक्ट्स पे प्रॉपर फोकस होने वाला है। मैथ्स, इंग्लिश, जीएस और रीजनिंग का आपको सब कुछ मिलने वाला है। न्यू बैचेस भी इसके अंदर इंक्लूड हो रहे हैं जो मेंस को टारगेट करके हमने लॉन्च किए हैं। तो प्लीज इस पे अगर आपको लगता है कि आपको नीड है तो आप Enroll कर सकते हैं। आज ही rbe एप्लीकेशन को डाउनलोड कीजिए और इसमें Enroll कीजिए। इसी के साथ अगर आपको कंप्लीट जीएस का सेपरेट बैच चाहिए तो वो भी अवेलेबल है, बहुत reasonable price 799 for 8 months of validity. चलिए अब स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है, vitamins and minerals are helpful for which of the following. Vitamin और खनिज निम्नलिखित में से किस चीज के लिए सहायक होते हैं? हमारी बॉडी में विटामिन और मिनरल्स बहुत जरूरी होते हैं, बट मेन उनका काम क्या है? तो सबसे पहला है प्रॉपर ब्रीदिंग, यानी उचित श्वसन के लिए। अगला है carry out metabolic reactions in our body, हमारी बॉडी में उपापचयी अभिक्रियाओं के लिए। प्रॉपर स्वेटिंग, पसीना आने के लिए। प्रॉपर फैट स्टोरेज, उचित वसा भंडारण के लिए। तो मैं आपको बता दूं जो इसका करेक्ट आंसर है वो है कैरी आउट मेटाबॉलिक रिएक्शंस। जो विटामिन्स हैं वो और जो मिनरल्स हैं वो रिएक्शंस करवाने में मदद करते हैं। अगर बात करूं श्वसन के लिए तो उसमें विटामिन मिनरल का कोई रोल नहीं है। अगर बात करूं पसीना या स्वेटिंग के लिए उसमें कोई रोल नहीं है, वो आपके अंदर स्वेट ग्लैंड्स होते हैं, पसीना ग्रंथि होता है जिसके थ्रू निकलता है। फैट स्टोरेज का जो टिश्यू होता है वो कौन सा होता है, ये मैंने आपको क्लास में पढ़ा रखा है, एडिपोज टिश्यू।
तो इसका भी विटामिन और मिनरल से कोई लेना देना नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, which type of liverworts form umbrella shaped structures that raise gametangia above the main gametophyte body and sporophytes develop below these structures। यानी अगर आप कंफ्यूज हो रहे हो तो मैं आपको बता दूं, इन्होंने पूछा हुआ है कि इनमें से कौन से लीवर वॉट यानी कौन से पौधे जो कैटेगरी है उनमें एक, अगर आपको दिख रहा हो पिक्चर में, ये अम्ब्रेला एक छत्र की शेप बना लेते हैं जिसके नीचे उनके जो स्पोरोफाइट्स हैं, जो गैमेटोफाइट्स हैं, यानी जो मेन युग्म कोश हैं वो डेवलप होते हैं, वो विकसित होते हैं। तो इसका जो सही आंसर है वो है मर्चेंटिया। आप देख सकते हैं मर्चेंटिया वो पौधे हैं। तो इसके बारे में बहुत रेयरली स्टूडेंट्स को पता होगा, मुझे ऐसा लगता है। क्वेश्चन भी आप पढ़ सकते हैं कि किस प्रकार के लीवर वॉट छत्र के आकार की संरचनाएं बनाते हैं जिनमें अब उस छत्र की जो संरचना है, वो जो अम्ब्रेला शेप है, उसके नीचे क्या होगा, युग्म कोशभित, उसके ऊपर युग्म धनी, जो युग्मक धानियां होती हैं वो बनती हैं और इन संरचनाओं के नीचे बीजाणुद्भिद विकसित होते हैं, यानी इनके नीचे स्पोर्स डेवलप होंगे और इनके ऊपर जो है वो क्या डेवलप होगा, गैमेटोफाइट बॉडी, उनके ऊपर बॉडी डेवलप होगी। तो इसका जो सही आंसर है वो है मर्चेंटिया। और पिक्चर आप, ताकि आपको याद रहे, पिक्चर हमने साथ में अटैच कर दी है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, Identify an organism that has a well defined muscular pharynx. एक ऐसे जीव की पहचान कीजिए जिसमें सुपरिभाषित पेशीय ग्रसनी होती है। फेरिंग्स कौन सा पोर्शन होता है? फेरिंग्स पोर्शन होता है ये जहां पे आपका माउथ यानी जो खाना खाने वाली नली है, जो फूड पाइप है ईसोफेगस, और जो विंड पाइप है जो ट्रैकिया होता है, जो सांस लेने वाली नली होती है जिसको ट्रैकिया बोलते हैं, वो दोनों जहां पर जुड़ती हैं, तो ये पोर्शन जो होता है वो आपका ट्रैक वो होता है फेरिंग्स। तो वो बोल रहे हैं हिंदी में जिसको हम बोलते हैं पेशीय ग्रंथि। तो ऐसा कौन सा ऑर्गेनिज्म है, ऐसा कौन सा जीव है जिनकी इन चारों में सबसे सुपरिभाषित वेल डिफाइंड फेरिंग्स होता है? तो इसका करेक्ट आंसर है एस्केरिस। एस्केरिस जो है वो आपका नीमाटोड की कैटेगरी में आता है। नीमाटोड क्या है? एक कैटेगरी है जानवरों की, तो उस कैटेगरी में आता है और ये होता है आपका Ascaris. What is Typhlops? Typhlops क्या होता है? तो टाइफ्लोप्स बहुत बहुत फेमस तरीके का सांप है और टाइफ्लोप्स होता है ब्लाइंड स्नेक, बिल्कुल अंधा होता है। तो ब्लाइंड स्नेक जो है आप देख सकते हैं पिक्चर में, वो आपकी कैटेगरी है टाइफ्लोप्स की। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, इनमें आपको मैचिंग करनी है। तो आपको पता होगा जो आपकी शैवाल होती है, एल्गेई होती है, चार अलग अलग तरीके की होती है on the basis of colour, उनके कलर की हेल्प बेसिस पर, तो आपको वही मैच करनी है। तो सबसे पहले मैं बात करूं अगर क्लोरोफाइकेई की, क्लोरोफाइसी जो है वो कौन से कलर की एल्गेई होती है? तो क्लोरोफाइसी, क्लोरो वर्ड आ गया और क्लोरो वर्ड जुड़ा हुआ है क्लोरोफिल से, हरे रंग से। तो जो पहले का जो क्लोरोफाइसी है वो हरे रंग की शैवाल है, तो आपको पता लग गया है कि फर्स्ट का आंसर बी है। तो फर्स्ट का आंसर बी आपको सी और डी में से पता लगेगा।
अब हम बात करते हैं फियोफाइसी की। फियोफाइसी जो होती है वो होती है आपकी blue green sorry brown algae. जो फियोफाइसी है वो हो गई आपकी ब्राउन कलर की, तो भूरे रंग का शैवाल होता है। रोडोफाइसी जो होती है वो होती है लाल रंग की, और साइनोफाइसी जो होती है वो होती है ब्लू ग्रीन एल्गी। तो आपका जो करेक्ट आंसर हो गया वो हो गया ऑप्शन सी। इसका मतलब आपको इनके कलर याद होने चाहिए। राइट, रोडो से रेड बन गया, लाल बन गया, फाइको से ब्राउन बन गया, और साइनोफाइसी से आपका बन गया blue green algae. Next question की बात करते हैं। Name a reproductive strategy in which parasites take advantage of the care of other individuals of the same species or different species to raise their young. यानी एक ऐसी रणनीति का नाम बताइए जिसमें जो एक ऑर्गेनिज्म है, जो एक पैरासाइट है, वो अपने जैसे या फिर अपने से अलग जो भी लोग हैं उनकी केयर का, उनकी देखभाल का इस्तेमाल करता है ताकि अपने जो यंग वंस हैं, जो उसके अपने आगे बच्चे हैं, उनकी देखभाल करा सके। मतलब जैसे आपने सुना भी होगा कि कोयल है, कोयल अपने अंडे जो है वो आ, क्रो यानी कि आपका जो आ, क्रो होता है उसके नेस्ट में छोड़ के जाती है, वो अपने बच्चों को खुद नहीं पालती। तो मैं आपको यही बोलना चाह रही हूँ। तो इसका जो आंसर है वो क्या है, इसको हम बोलते हैं ब्रूड पैराटाइस, ब्रूड पैरासाइटिज्म यानी शाव परजीविता। इसमें क्या होता है कि एक परजीवी अपनी ही प्रजाति या विभिन्न प्रजातियों के अन्य जीवों की देखभाल का लाभ उठाते हैं। Which of the following is red algae? इसमें से लाल शैवाल कौन सा है? ये जस्ट आपने अभी किया, लाल जो शैवाल है रोडो वर्ड जुड़ता है, रोडोफाइसी। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। Which of the following cells are found in the liver of mammals? स्तनधारियों के यकृत में निम्नलिखित में से कौन सी कोशिकाएं पाई जाती हैं? तो इनमें से जो आपकी कफर सेल्स होते हैं, कुफर कोशिकाएं, जो कुफर सेल्स होते हैं, ये मिलती हैं आपको स्तनधारियों के यकृत में। हमारे जो मैम, जो मैमल्स हैं, हम लोग मैमल्स की कैटेगरी में आते हैं, स्तनधारी के कैटेगरी में आती हैं, तो इसमें जो लीवर में मिलेंगे, जो आपको यकृत में मिलेंगे, वो कुफर सेल्स मिलेंगे। इसी के साथ सेंसरी सेल्स, ये कहाँ मिलते हैं? सेंसरी सेल्स मिलते हैं आपको आपके सेंस ऑर्गन्स में। हर जगह सेंसरी सेल्स मिलेंगे, ब्रेन में सेंसरी सेल्स मिलेंगे, इनका ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। Which vitamin D analog is used to treat hypoparathyroidism, refractive rickets and familial hypophosphatemia? यानी हाइपोपैराथायराइडिज्म, दुष्चिकित्स रिकेट्स और पारिवारिक हाइपोफोस्फेटेमिया के इलाज के लिए किस विटामिन डी समधर्मी का इस्तेमाल किया जाता है? इसका मतलब वो आपसे क्या पूछ रहे हैं बेसिकली, विटामिन डी जो है वो क्या होता है, विटामिन डी का साइंटिफिक नेम क्या होता है? विटामिन डी का साइंटिफिक नेम होता है कैल्सीफेरोल। आपको मैंने याद करा रखा है कैल्सीफेरोल इसका नाम है। तो वो ये बोल रहे हैं विटामिन डी का बताओ कौन सा समधर्मी बिल्कुल इसके जैसा केमिकल है जो आप इस्तेमाल करते हो इन सब के इलाज के लिए, तो उसका नाम क्या है? तो उसका नाम है अर्गो कैल्सीफेरोल। अगर आप नाम भी देखोगे ना आपको कैल्सीफेरोल से मिलता उजुलता यही नाम मिलेगा, तो ergocalciferol is the correct answer. Next question की बात करते हैं, which is the only living representative of Sphenopsida that has an underground creeping and perennial rhizome that gives off aerial as well as underground branches। इसका मतलब क्या है? स्फेनोसिडा का एकमात्र जीवित प्रतिनिधि कौन सा है? ये एक कैटेगरी है स्फेनोसिडा, इसका सिर्फ एक रिप्रेजेंटेटिव बचा हुआ है जो कैसे कैसे चीजें देता है मैं आपको बता देती हूँ। अंडरग्राउंड है, भूमिगत है, क्रीपिंग एंड पेरिनियल राइजोम, धीरे धीरे बढ़ने वाला और बारहमासी प्रकंद होता है जो हवा के साथ साथ भूमिगत शाखाएं भी देता है, यानी हवा में तो इसकी शाखाएं होंगी ही, अंडरग्राउंड इसकी ब्रांचेस भी होती हैं। तो इसका आंसर क्या है? इसका आंसर है इक्विसेटम। आप देख सकते हैं ये है इक्विसेटम, ये हवा के साथ साथ यानी जो एयर में तो ब्रांचेस इसकी होती ही हैं, साथ साथ अंडरग्राउंड ब्रांचेस भी होती हैं। तो इक्विसेटम है और कौन सी कैटेगरी का है? Sphenopsida. Which of the following cell organelle is made up of ribosomal RNA and protein? यानी आपको ये बताना है इनमें से कौन सा आरएनए और प्रोटीन से मिलकर बना होता है। तो आरएनए और प्रोटीन से मिलकर कौन सा बना है? राइबोसोम्स। ये आपको क्लास में कई बार समझा चुकी हूँ कि राइबोसोम्स जो है वो आपके आरएनए और प्रोटीन के मिलकर बने होते हैं, और राइबोसोम जो है वो क्या बनाते हैं? प्रोटीन। इसको फैक्ट्री ऑफ प्रोटीन भी कहा जाता है। साथ में कुछ एक्स्ट्रा क्वेश्चन, लाइसोसोम्स जो होते हैं, लाइसोसोम्स को निकनेम क्या है? लाइसोसोम्स को बहुत सारे नामों से बुलाया जाता है, जैसे scavengers of the cell, suicide bag of the cell, dustbin of the cell, यानी कोशिका की आप कह सकते हो डस्टबिन, जो व्यर्थ, जो आपकी वेस्ट प्रोडक्ट को जहां पे डलता है वो लाइसोसोम्स ही है। न्यूक्लियस को क्या बोलते हैं? केंद्रक को क्या बोलते हैं? फैक्ट्री ऑफ राइबोसोम्स, राइबोसोम्स की फैक्ट्री।
चलिए फिर से हमें आ, हमारे पास मैचिंग आ गई ट्वेल्थ। अब हम बात करते हैं, आपको ये बताना है कि इनमें से कौन सा पोषक तत्व है, कौन से न्यूट्रिएंट्स है और उनका सोर्स क्या है, उनका स्रोत क्या है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं प्रोटीन रिच फूड की, प्रोटीन युक्त भोजन की। तो प्रोटीन आपको कहाँ से मिलता है? वीट, लेमन, एग वाइट और बटर चीज, गेहूं, नींबू, अंडे और मक्खन पनीर। ये तो बहुत फेमस है, जितने भी लोग जिम वगैरह जाते हैं वो सबको पता ही होगा कि प्रोटीन अगर खाना है तो अंडे सबसे पहले रिकमेंड करते हैं। तो फर्स्ट का जो आपका आंसर हो गया वो हो गया सी। सेकंड है फैट रिच फूड। आपको फैट जो है, अगर आपको वसा युक्त भोजन चाहिए तो आपको फैट कहाँ से मिलेगा, ये भी सबको क्लियरली पता होगा, बटर, बटर और चीज से। तो सेकंड पोर्शन में सेकंड का आंसर हो गया D. Carbohydrate rich food, carbohydrate rich food जो है आपको जो कार्बोहाइड्रेट जहां से मिलेगा ये मिलता है आपको गेहूं से, गेहूं से, आलू से कार्बोहाइड्रेट बहुत ज्यादा मिलता है। तो थर्ड का हो गया ए। विटामिन कहां से मिलेगा? विटामिन सी। विटामिन सी तो आपको पता है खट्टा खट्टा होता है, तो लेमन जो है वो आप, आपका आंसर हो गया। तो आपका हो गया सी डी ए बी, यानी ऑप्शन डी जो है आपका करेक्ट आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। Which of the following is another name for starch found mainly in the pulp of seeds, fruits, tubers, roots and stem of plants, especially in corn, potatoes, wheat and rice? मतलब इनमें से कौन सा स्टार्च का दूसरा नाम है, पर कौन से स्टार्च का, कौन सा स्टार्च का दूसरा नाम है जो स्टार्च कहाँ कहाँ पाया जाता है? मकई, आलू, गेहूं, चावल के बीज, फल, कंद, पौधे की जड़ों में और तनों के गूदे में पाया जाता है। मतलब ये स्टार्च वो है जो हर जगह नहीं मिलता, सिर्फ इन जगह पे मिलता है। तो ऐसे स्टार्च का जो निकनेम है वो क्या है? तो इसको हम बोलते हैं एमाइलम। एमाइलम है उस स्टार्च का नाम। Which of the following pairs is incorrectly matched? इनमें से इनकरेक्टली गलत जो है कौन सा मिलान किया गया है, चलिए बात करते हैं। सबसे पहला एनक्लायोस्टोमा। एनक्लायोस्टोमा पिनवॉर्म नहीं है, पहली चीज तो यही आपका गलत है, ये आपका करेक्ट आंसर हो गया। बाकी हम पढ़ लेते हैं। एस्केरिस एक राउंड वॉर्म है, नीमाटोड्स की कैटेगरी में आता है। टेनिया एक टेप वॉर्म है, व्यूचीरिया एक फिलेरियल वॉर्म है, और ये तीनों ही आपके नीमाटोड्स की कैटेगरी में आते हैं। अब नेक्स्ट हम बात, ये क्वेश्चन जो है ये आप देख सकते हो एल्गेई के ऊपर, शैवाल के ऊपर तीसरा या चौथा क्वेश्चन है। सबसे पहला है आपको क्या बताना है, आपको आ, सबसे पहला है टाइप ऑफ एल्गेई, उनका प्रॉपर नाम, शैवाल के क्या प्रकार है, उनका प्रॉपर नाम क्या है। सबसे पहला है ब्लू ग्रीन एल्गेई यानी नीली हरित शैवाल। तो इसका जो आंसर है, जो नीली हरित शैवाल है, आपने पहले भी पढ़ा है, उसको हम क्या बोलते हैं, साइनोबैक्टीरिया। ए का हो गया आपका फोर्थ। अब ए का जो फोर्थ है इसमें वैसे एक में ही है, सी में, तो आपका सी आंसर हो गया, बट बाकी भी डिस्कस कर लेते हैं।
जो रेड एल्गेई है उसको रोडोफाइटा बोलते हैं, आपको पता है। ग्रीन को हम क्लोरो फाइसे ही बोलते हैं, अदरवाइज इसका, इसको एक और नाम है क्लेमिडोमोनस। ब्राउन एल्गेई को हम क्या बोलते हैं? ब्राउन एल्गेई को फाइकोसेई बोलते हैं, लेकिन इसका एक और नाम है सरगेसम, और ये काफी इंपॉर्टेंट है, ब्राउन एल्गेई को सरगेसम भी बोला जाता है। What helps in making the acidic food alkaline that is coming from the stomach? जब आमाशय से यानी पेट से जो खाना आता है वो अम्लीय होता है, एसिडिक होता है, तो उसको बेसिक में यानी उसको आप कह सकते हो क्षारीय बनाने में कौन मदद करता है? तो वो करता है आपका बाइल जूस, क्योंकि बाइल खुद एक क्षारीय, आ, उसका गुण है, जो क्षारीय, वो, वो खुद क्षारीय गुण का होता है, वो खुद बेसिक नेचर का होता है, तो वो क्या करता है, उसको बेसिक में कन्वर्ट कर देता है। Ferns, horsetails, lycophytes belong to which of the following group? Fern हो गया, हॉर्सटेल हो गया, लाइकोफाइट हो गया, इनमें से किस समूह से संबंधित है? तो जो समूह इनसे संबंधित है वो है आपका टेरिडोफाइट्स, या आगे आपको पिक्चर भी मिल जाएगी। टेरिडोफाइट्स में फर्न्स होते हैं, आपके हॉर्सटेल होते हैं और लाइकोफाइट्स होते हैं। What cells help, what cells help in osmoregulation in platyhelminths? Platyhelminths कौन से होते हैं? पृथुकृमि बोलते हैं इनको। प्लेनेरिया, प्लेटीहेलमिन्थ्स सारे फ्लैट वॉर्म्स होते हैं, बिल्कुल जो चपटे हुए वॉर्म्स होते हैं सब प्लेटीहेलमिन्थ्स में आते हैं। तो इनमें ओस्मोरेगुलेशन, पानी बॉडी के अंदर कैसे जाएगा, पानी बॉडी के बाहर कैसे निकलेगा, तो इसमें कौन से सेल हेल्प करते हैं? तो ये होते हैं इनके फ्लेम सेल्स यानी ज्वाला कोशिकाएं। In cells proteins are synthesized in, ये क्वेश्चन रिपीट है, लैंग्वेज चेंज कर रखी है, आपको अभी बताया था प्रोटीन कहाँ बनते हैं, राइबोसोम्स में बनते हैं। Single celled life forms were discovered by Anton von Leeuwenhoek in, यानी एंटोवन, ये एंटोन वॉन ल्यूवेनहॉक ने यूनिसेलुलर ऑर्गेनिजम्स जिनमें एक ही सेल होता है उनकी खोज कब की थी? तो उन्होंने खोज की थी उनकी 1674 में, 1674 में। तो ये वो चीज है जो कि आपको लर्न ही करनी पड़ेगी। तो 1674 में उन्होंने सिंगल सेल लाइफ फॉर्म्स के डिस्कवरी की थी। Select the incorrect statement about gymnosperms. Gymnosperms के बारे में गलत जो कथन है उसका चयन कीजिए। देखिए सबसे पहले तो मैं बता दूं जिम्नोस्पर्म्स होते कौन से हैं। जिम्नोस्पर्म्स होते हैं जिनमें फल नहीं आते हैं। जिम्नोस्पर्म्स होते हैं जिसके अंदर जो बीज होते हैं वो खुले हुए होते हैं, कोई फ्रूट नहीं आते, फल के अंदर बीज नहीं होते, बीज नेक्ड होते हैं, बिल्कुल नग्न होते हैं, तो वो होते हैं आपके जिम्नोस्पर्म्स। तो अब पढ़ते हैं सबसे पहले, these are seedless flowering plants. Seedless तो होते हैं, नहीं सीड होते हैं इनमें, बीज होते हैं, पर वो फ्रूट के अंदर नहीं होते, फल के अंदर नहीं होते, तो यही गलत है। बाकी सब पढ़ लेते हैं क्योंकि बाकी सब बिल्कुल ठीक होंगे। Gymnosperms are typically slow in terms of reproduction, प्रजनन के मामले में धीमे होते हैं।
Up to a year may pass between pollination and fertilization, मतलब कि आप ये समझो परागण और निषेचन के बीच में लगभग एक साल तक का समय लग सकता है और बीज को, सीड को मैच्योर होने में तीन साल तक का समय लग सकता है। जिम्नोस्पर्म्स कैसे मिलते हैं? ये जो वुडी श्रब्स होती हैं, काष्ठीय झाड़ियां होती हैं, पेड़ हो गए जिनमें कोई फल नहीं आता, ये वही है। इसी के अलावा नेकेड सीड्स होते हैं, मैं आपको बता चुकी हूँ, इसके अंदर बिल्कुल अनावृत बीज होते हैं, किसी फल के अंदर नहीं होते। Select the incorrect statement about phylum arthropod. Arthropod के बारे में संग संधिपाद जिसको बोलते हैं उसके बारे में गलत कथन का चयन कीजिए। मैं पहले आपको एक बात बता दूं, आर्थ्रोपोड जिनको संधिपाद बोलते हैं, इसमें वो जानवर आते हैं जिनके पैर जुड़े हुए होते हैं, जॉइंटेड लेग्स, और ये काफी इंपॉर्टेंट है। इसमें सबसे फेमस है कॉकरोच, वो इसी के अंदर आता है। बटरफ्लाई वो भी इसके अंदर आती है आर्थ्रोपोड्स के अंदर। तो अब आपके फटाफट से पढ़ना शुरू करते हैं। सबसे पहला, class Insecta is the largest class of phylum arthropod, यानी जो इंसेक्ट कीट मकोड़े हैं वो आर्थ्रोपोड की कैटेगरी के अंदर, संधिपाद की कैटेगरी के अंदर सबसे बड़ा वर्ग है, बिल्कुल ठीक है। तो आपको मैं बता दूं, लर्न भी करते चलिएगा, इसमें से भी क्वेश्चन बन सकता है। Next, over 85% of all the known animal species are arthropods. जितने भी आप पशु पक्षियों को जानते हो, पशु प्रजातियों को जानते हो, उनमें से लगभग पिचासी परसेंट से अधिक आर्थ्रोपोड्स यानी संधिपाद है, ये भी बिल्कुल ठीक है। फाइलम आर्थ्रोपोड यानी इस संघ के अंदर जितने भी होंगे वो जॉइंटेड अपेंडेजेस यानी बिल्कुल जिनकी आप कह सकते हो संयुक्त उपांग, जो मैं कह रही थी जॉइंटेड लेग्स वाले, ये भी बिल्कुल ठीक है। Next, lignin is the main component of exoskeleton. Exoskeleton का मतलब होता है बाहर की तरफ का ढांचा, तो वो जो बना होता है वो लिग्निन का नहीं बना होता, तो ऑप्शन डी ही गलत हो गया। Mitochondria is not found in, mitochondria इनमें से किसके अंदर नहीं मिलता? तो मैं बता दूं ज्यादातर चीजें बैक्टीरिया के अंदर नहीं मिलती। बैक्टीरिया यानी जीवाणु की जो संरचना होती है, जो स्ट्रक्चर होता है, सबसे पुराना होता है, तो इसके अंदर माइटोकॉन्ड्रिया नहीं मिलता। चलिए इनको मैच करना है। सबसे पहला है जेलीफिश। तो जेलीफिश कौन सी कैटेगरी के अंदर आती है ये आपको याद रखना पड़ेगा। तो जेलीफिश जो आती है वो आती है सिलेंट्रेट के अंदर। जेलीफिश की जो कैटेगरी हो गई वो हो गई सिलेंट्रेट। तो फर्स्ट का जो आ गया वो आ गया डी। अब हम बात करते हैं आगे क्रेफिश की। जो आपका क्रेफिश है, क्रेफिश हो गया आपका एक मैमल, स्तनपायी। क्रेफिश जो है जब वो जन्म देती है तो वो मछली को ही जन्म देती है, अंडे नहीं देती। तो फर्स्ट का जैसे आपका डी था, ये याद रखेंगे, जेलीफिश तो बहुत इंपॉर्टेंट है, ये एक सिलेंट्रेट है। क्रेफिश क्या हो गई, मैमल हो गई। तो ये आपकी जो कैटेगरी है मेरे ख्याल में, सॉरी।
एक सेकेंड एक सेकेंड। फर्स्ट जो हो गया आपका जेलीफिश, वो हो गया आपका मैमल। इसके बाद बात करते हैं सेकंड का क्रेफिश, सॉरी क्रेफिश है इंसेक्ट, वेल फिश है मैमल। वेल जो है वो हो गई आपकी मैमल। तो आपका जो फर्स्ट का हो गया वो हो गया आपका सिलेंट्रेट, क्रेफिश हो गई इंसेक्ट, वेल फिश हो गया मैमल, और ये है आपका option C. Fourth devil fish की बात करूं तो वो है मोलस्का। मोलस्का नॉर्मली वो होते हैं, मोलस्क वो होते हैं जिनके ऊपर एक बहुत हार्ड शेल होता है, बहुत कठोर शेल होता है। तो ये हो गया आपका ऑप्शन सी। देखिए ये प्रॉपर रटने वाला क्वेश्चन है। In which year did E Jotter and F Grendel make a breakthrough by examining the surface area of lipids and concluded that the lipid surface surrounding cells must be of two layers? कौन से वर्ष में ई गॉटर और एफ ग्रेंडल ने वसा के सतह क्षेत्रफल की जांच करके बड़ी सफलता हासिल की थी और निष्कर्ष निकाला था कि कोशिकाओं को घेर रही वसा सतह दो परतों वाली होनी चाहिए। बेसिकली तीन चीजें यहाँ से पता लगने वाली है आपको। एक तो कौन से साल में ये पता लगा कि जो लिपिड्स होते हैं, जो वसा होती है, उसकी दो सतह होती है, दो लेयर होती है, और उनकी खोज किसने की? उनकी खोज इन दोनों ने की, ग्रोटर, ग्रोटर और ग्रेंडल ने। तो जो इसका करेक्ट आंसर है वो है आपका 1925। 1925 में ये खोज हुई थी, तो यहां से तीनों चीजें आपको पता लग जाएंगी। Which plant is considered a noxious weed that has a chemical defense mechanism to protect it from predators? किस पौधे को एक हानिकारक खरपतवार माना जाता है? वीड्स या खरपतवार कौन से होते हैं? ये ऐसे पौधे होते हैं जो मेन पौधों के साथ खुद से उग जाते हैं और उनको जो भी, उनका जो भी पोषण है, उनका जो भी खाना है, खुद खाते हैं। तो ये मेन पौधे के साथ उगकर उन्हीं के ऊपर अपने आप को डिपेंड कर लेते हैं। अब वो ये बोल रहे हैं इनमें से कौन से वीड को एक हानिकारक वीड, हानिकारक खरपतवार माना जाता है जिसमें परभक्षियों से बचने के लिए रासायनिक रक्षा तंत्र होता है, यानी इनके अंदर केमिकल्स होते हैं जो ये एकदम से छोड़ देते हैं अगर कोई जानवर इन पे अटैक करने की कोशिश करता है तो। तो ये होते हैं कैलोट्रोपिस। आप देख सकते हैं इस तरीके से दिखने वाले फूल होते हैं, छोटे छोटे बिल्कुल कैलोट्रोपिस। ये वीड्स हैं, खरपतवार हैं जिनका जो केमिकल रिलीज कर देते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं <clears throat> what is the common term for Ancylostoma. Ancylostoma के लिए सामान्य शब्द क्या है? एंकिलोस्टोमा कौन से कीड़ों को कहा जाता है? इनके हुक वॉर्म्स को कहा जाता है जो दिखने में इस तरीके के होते हैं। तो हुक वॉर्म का दूसरा नाम है Ancylostoma. One three dimethyl benzene also known as, one three dimethyl benzene का दूसरा नाम क्या है? एमजाइलिन। इसका मतलब क्या है? बेसिकली ये बेंजीन है आपका, तो वन और थ्री पोजीशन पे अगर मिथाइल ग्रुप है तो इसको एक और नाम है जिसको हम बोलते हैं मेटाजाइलिन। आपको बता दूं टोटल तीन पोजीशंस होती हैं जो आपको याद रखनी पड़ेंगी। अगर यहाँ पे कोई ग्रुप अटैच है तो ये होती है ऑर्थो, ये होती है मेटा और ये होती है पैरा। तो यहाँ पर अटैच है तो मेटाजाइलिन, अगर ये यहाँ अटैच होता तो ऑर्थोजाइलिन, अगर ये यहाँ अटैच होता तो पैराजाइलिन नाम आता। In a plant dash is present in the middle lamella, primary cell and secondary walls and accumulates in the initial stages of development during cell expansion. पौधों में क्या चीज किन किन के बीच में रहती है? मध्य पटल यानी मिडल लैमेला, प्राथमिक कोशिका यानी सबसे पहले सेल के, सबसे पहला सेल जो दूसरी दीवारें होती हैं उनके बीच में, या फिर जो मध्य में बिल्कुल पटल होता है, मिडल में लैमेला होती है, उनके बीच में होता है। और जब कोशिका विस्तार होता है, जब सेल बड़ा हो रहा होता है, तो उस स्टेज में भी अपने आप को ये इकट्ठा करके रखता है। तो वो कौन सी चीज है? वो है आपका पेक्टिन। पेक्टिन है जो अपने आप को इस तरीके से इकट्ठा करके रखता है। Which of the following is incorrectly match? इनमें से बताइए गलत जो है वो कौन सा ग्रुप है। सबसे पहले ब्रायोफाइटा का एक एग्जाम्पल है मॉस, बिल्कुल सही बात है। ब्रायोफाइटा कौन होते हैं? एम्फीबियन होते हैं प्लांट किंगडम के, कई बार समझा चुकी हूँ, उभयचर होते हैं पादप जगत के, उसका एग्जाम्पल है मॉस, बिल्कुल ठीक है। जिम्नोस्पर्म्स का एग्जाम्पल है पाइनस, बिल्कुल ठीक है। जिम्नोस्पर्म्स वो होते हैं जिनमें फल नहीं आते, इनके जो सीड होते हैं, बीज होते हैं, अनावृत होते हैं। एंजियोस्पर्म्स का एग्जाम्पल है रोज। एंजियोस्पर्म्स में फूल फल दोनों आते हैं, तो रोज इसका एग्जाम्पल हो गया, फूल तो आ ही रहा है। टेरिडोफाइट्स का एग्जाम्पल है साइकस, ये बिल्कुल गलत है, टेरिडोफाइट्स का एग्जाम्पल साइकस नहीं होता है। Which from the following is the phylum of animals found in fresh water, ponds, lakes and swamps provide setae और पैरापोडिया फॉर लोकोमोशन? इनमें से कौन से ताजे पानी के तालाब, झील, दलदलों में पाए जाने वाले जंतुओं का संघ है, यानी ऐसा कौन सा ग्रुप है जो ताजे पानी में मिलेगा, इसी के साथ चलने के लिए उनके पास शूक जिसको सितेई बोलते हैं या पैरापोडिया होता है, तो ये होते हैं आपके एनालिड्स। एनालिड्स साफ पानी में मिलते हैं और इनके पास चलने के लिए जो ऑर्गन है वो है शूक जिसको सितेई या पैरापोडिया बोलते हैं। Identify the function of lipase in the process of digestion. जब पाचन की क्रिया होती है उसमें लाइपेज का क्या रोल है आपको वो बताना है। तो मैं आपको बता देती हूँ लाइपेज है क्या, लाइपेज कौन निकालता है। सबसे पहली चीज, लाइपेज निकलता है पेनक्रियाज में से, अग्नाशय में से।
पेनक्रियाज निकालता है पेनक्रियाटिक जूस, ठीक है। पेनक्रियाटिक जो जूस निकलता है उसके अंदर निकलता है लाइपेज, और लाइपेज काम क्या करता है, जो फैट टूटा हुआ है, जो वसा पहले ही टूट चुका है बाइल के कारण, वो उसको डाइजेस्ट करेगा, उसको पचाएगा। तो लाइपेज का काम है breaking down of emulsified fats, पायसीकृत वसा का विघटन करना। चलिए फिर से मैचिंग आ गई। सबसे पहले अल्जाइमर्स डिसीज, जो अल्जाइमर डिसीज है, जो अल्जाइमर रोग है, ये होता है ब्रेन का, दिमाग का। इसके अंदर इंसान की मेमोरी, जो उसकी याद रखने की जो शक्ति होती है, वो अपने आप चीजें भूलने लगता है, वो लोगों की पहचान भूल जाता है, तो ब्रेन से रिलेटेड है। तो अल्जाइमर का जो रोग है वो है ब्रेन से कनेक्टेड। तो फर्स्ट का जो आंसर हो गया वो हो गया सी। डिप्थेरिया की बात करते हैं। डिप्थेरिया जो है आपका वो हो गया नोज और थ्रोट से रिलेटेड, नाक और गले से रिलेटेड। तो डिप्थेरिया जो है वो टारगेट करता है नोज और थ्रोट को। गोनोरिया, गोनोरिया जो है एक ऐसी बीमारी है जो सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिसीज है, जो मेटिंग के टाइम पर होती है। तो आप समझ सकते हो रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट को ये फॉलो करेगी। थर्ड का आंसर हो गया बी। फोर्थ का आंसर ऑटोमेटिकली ए है, पर फोर्थ क्या है, मम्स। मम्स किसका रोग है, लार ग्रंथियों का रोग है। तो यहां से आपका आंसर हो गया ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। Meandrina is the generic name of which coelenterate animal having soft tube shaped bodies that live together in large groups. Meandrina, पहली चीज तो आपको जो याद रखनी है, मेंड्रीना कौन सी कैटेगरी से बिलोंग करती है, सिलेंट्रेट से बिलोंग करती है। अब इन्होंने बोला सॉफ्ट बॉडीज है, बिल्कुल मुलायम बॉडीज है इनकी, ट्यूब शेप की बॉडीज है, आप पिक्चर में भी देख सकते हो, और ये एक साथ रहती हैं लार्ज ग्रुप में। तो ये होते हैं ब्रेन कोरल। कोरल जो है वो सिलेंट्रेट में आते हैं और ब्रेन कोरल जो है वो नाम है। In which year did an American cytogeneticist named Joe Hin Tjio publish a research finding that defined 2n uh, equal 46 as the exact number of human chromosomes? देखो इन्होंने क्या बोला, डायरेक्टली नहीं पूछा कि किसने बताया था कि हमारी बॉडी में 46 क्रोमोसोम होते हैं, 46 क्रोमोसोम्स होते हैं या 23 पेयर होते हैं क्रोमोसोम्स के। तो इन्होंने डायरेक्टली नहीं पूछा, इन्होंने आपको दो तीन चीजें बता दी। तो यहाँ से जो आपको लर्न करनी है आगे आने वाले एग्जाम्स के लिए, ये बात कि हमारी बॉडी में इतने क्रोमोसोम्स होते हैं किसने बताया, ये अमेरिकन साइटोजेनेसिस थे जिनका नाम क्या था, जो ये जो हिन जियो। दूसरी चीज, इन्होंने कौन से साल में बताया था कि इतने क्रोमोसोम्स होते हैं आपकी बॉडी में, तो इन्होंने बताया था 1956, 1956 में। तो ये भी आपको ध्यान रखना पड़ेगा।
Which of the following is known as body building food? इनमें से कौन से खाने को बॉडी बिल्डिंग फूड के नाम से जाना जाता है? तो प्रोटीन्स को बॉडी बिल्डिंग फूड के, फूड के नाम से जाना जाता है। Select the correct option about kwashiorkor. Kwashiorkor के बारे में, जिसको पारिगर्भिक भी बोलते हैं, पहली चीज ये प्रोटीन की कमी से होने वाला रोग है, मैं आपको ये बता दूं। अब इसमें से आपको करेक्ट ऑप्शन को चुनना है। स्टेटमेंट ए, ये फैट की कमी की वजह से होने वाला एक रोग है, यानी वसा की कमी की वजह से, तो बिल्कुल गलत है, ये तो आपको भी पता लग गया, अभी नहीं है सही। इसी के साथ आगे इन्होंने क्या बोला, children who develop kwashiorkor may not grow और develop properly and may remain stunted for the rest of their lives. जो जिन बच्चों को ये रोग हो जाता है या तो वो ठीक से बढ़ या विकसित नहीं हो पाते और अपने शेष जीवन के लिए नाटे रह सकते हैं। तो वो आपसे पूछ रहे हैं कि बताओ, तो आपको मैं बता दूं ऑप्शन भी बिल्कुल ठीक है, ऑप्शन ए तो गलत है, ये प्रोटीन की कमी की वजह से होता है और जिनको ये रोग होता है वो बिल्कुल भी ग्रो नहीं कर पाते, बढ़ नहीं पाते और पूरी जिंदगी अपने उनकी जो मतलब स्टंटेड रह सकते हैं, नाटे रह सकते हैं। What do you call the glycocalyx when it is like a loose sheath in the cell envelope of bacteria? ग्लाइकोपरत को हम क्या कहते हैं जब वो जीवाणु के कोशिका आवरण में एक शिथिल आच्छादन की तरह होती है? मतलब कि आप कह सकते हो कि जो बैक्टीरिया का जो सेल है, अगर उसके अंदर ग्लाइकोकैलिक्स नाम की एक लूज शीट हो, एक लेयर हो, तो हम उसको क्या बोलते हैं? तो उसको बोला जाता है स्लाइम लेयर। स्लाइम से हम खेलते भी है ना, स्लाइम आपने पढ़ा भी होगा, वो बहुत फ्लेक्सिबल होती है, वही स्लाइम है। Sporophyte stage is dominant in which plant group? बीजाणुद्भिद अवस्था किस पादप समूह में समूह में प्रभावी होती है? तो वो आपसे पूछ रहे हैं स्पोरोफाइट, स्पोर्स, छोटे छोटे दाने किसमें बनते हैं? वेस्कुलर प्लांट्स में, संवहनी पादप में, जिनमें वेस्कुलर, जिनमें आप समझ सकते हो जाइलम और फ्लुएम होता है खाना और पानी को ट्रांसपोर्ट करने के लिए, उनमें स्पोर्स बहुत ज्यादा मिलते हैं, दाने दाने बहुत ज्यादा बनते हैं। इनमें से करेक्ट स्टेटमेंट आपको सेलेक्ट करनी है। सबसे पहला क्वेश्चन है chloroplast, ribosomes and nucleus are present in fungal cells. कवकीय कोशिका में हरित लवक, राइबोसोम्स और केंद्रक उपस्थित होते हैं, तो ये बिल्कुल ठीक है, <clears throat> एग्जैक्ट है ना जी नहीं, ये इनकरेक्ट स्टेटमेंट है, फंगल सेल्स में ये सब नहीं होता, क्लोरोप्लास्ट नहीं होते। अगर क्लोरोप्लास्ट होते तो जो फंगस है वो ग्रीन कलर की होती, जबकि फंगस जो फंगस है आपकी, जो कवक है वो पौधों की कैटेगरी में आ सकती थी अगर उसमें क्लोरोप्लास्ट होता, सिर्फ यहीं पे वो मार खाई है। अगला, mitochondria nucleus are found in bacteria, इस पे आप क्वेश्चन पढ़ चुके हो, ये भी गलत है। Mitochondria and nucleus is absent in plant cell, पादप कोशिका में सूत्र कणिकाएं और केंद्रक अनुपस्थित होते हैं, ये भी गलत है।
Ribosomes, mitochondria, lysosomes are found in animal cells. हमारी कोशिकाओं में राइबोसोम्स भी मिलेगा, माइटोकॉन्ड्रिया भी मिलेगा और लाइसोसोम्स भी मिलेगा। ये बिल्कुल ठीक ऑप्शन है। Which of the following is found in plant cells only? इनमें से केवल पादप कोशिकाओं में पाई जाती है, वो क्या चीज है? देखो माइटोकॉन्ड्रिया दोनों में मिलेगा और माइटोकॉन्ड्रिया का एक और नाम है power house of the cell. हमारी कोशिका को जितनी पावर मिलेगी, एनर्जी मिलेगी, यहीं से मिलेगी। न्यूक्लियोलस दोनों में मिलेगा। सेल वॉल कोशिका भित्ति है जो हमारे अंदर नहीं मिलेगी, पौधों में मिलेगी और पौधों को सुरक्षित रखने का काम करती है। तो cell wall is the correct answer. The outermost cover of plant cell is known as, जो पौधे होते हैं, पौधों में सबसे बाहरी का जो आवरण है वो क्या कहलाता है? अब भी आपने पढ़ा सेल वॉल, कोशिका भित्ति सबसे बाहर का आवरण है। हमारी बॉडी में क्या होता है सबसे बाहर का आवरण? सेल मेम्ब्रेन यानी कोशिका झिल्ली। कोशिका झिल्ली किस चीज की बनी होती है? लिपिड्स और proteins. Which water soluble pigment belonging to phenolic group is present in pomegranate, eggplant, black carrots and red cabbage? अनार, बैंगन, काली गाजर और लाल पत्ता गोभी में कौन सा फिनॉल समूह से संबंधित कौन सा जल में घुलनशील वर्णक मौजूद होता है? यानी वो जो केमिकल है वो फिनॉल से रिलेटेड है पहली चीज, और वो इन तीनों चीजों में प्रेजेंट होता है। तो ये है एंटोसाइनिन्स। जब कैरेट की बात आई, गाजर की बात आई, ये मैं कई बार बता चुकी हूँ, एंटोसाइनिन्स, ये एंथोसाइनिन्स मैंने कई बार समझाया क्लास में, ये इनके अंदर होता है और फिनॉल से अटैच्ड है, फिनॉल से रिलेटेड है। Which ecologist is famous for studying plant life in Indiana dunes in 1896? इनमें से कौन सा पारिस्थितिकीविद 1896 में इंडियाना ड्यून्स में पादपों के जीवन का अध्ययन करने के लिए प्रसिद्ध हुआ था? तो वो कौन सा है जो कि इकोलॉजिस्ट है जिन्होंने इंडियाना ड्यून्स में पढ़ाई की थी? तो वो है आपके Cowles, Henry Chandler Cowles. What happens to the guard cells when water flows into them? देखो गार्ड सेल्स ना ऐसे शेप के होते हैं, तो जब इनके अंदर पानी जाएगा तो ये बिल्कुल फूल जाते हैं, स्वेल अप हो जाते हैं और बिल्कुल अपनी शेप में आ जाते हैं और स्टोमेटा को खोल देते हैं। जो ये छिद्र हैं इनको खोल देते हैं, स्टोमी छिद्र को खोल जाते हैं, तो स्टोमेटल जो पोर्स हैं वो बिल्कुल खुल जाएंगे। Which group of Animalia has unsegmented, bilaterally symmetrical, soft bodies with a triploblastic construction and a lacking column, skeleton and anus? Animalia यानी जानवरों में क्या जो जगत है, जो आपका आ, आप कह सकते हो जो जानवरों वाला जो ग्रुप है, उनमें कौन सा समूह है इनमें से जिसमें अखंडित यानी बॉडी में सेगमेंट्स, लाइंस लाइंस नहीं होंगी। बायलेटरली सिमेट्रिकल है, दो हिस्सों में बांटोगे तो बिल्कुल बराबर बराबर बट जाएगी। बहुत सॉफ्ट बॉडी है, बहुत मुलायम बॉडी है। ट्रिप्लोब्लास्टिक कंस्ट्रक्शन यानी कि तीन सतहें हैं, उनकी स्किन में तीन सतहें हैं। इसी के साथ कॉलम, कॉलम क्या है आप कह सकते हो, जहाँ खाली जगह होती है ना वहां पे केमिकल भरा होता है, इसको कॉलम बोलते हैं। तो उन्होंने बोला कॉलम भी नहीं भरा हुआ वहां पर, स्केलेटन नहीं है, कोई कंकाल नहीं है और एनस गुदा भी नहीं होता। तो वो है फ्लैटी हेलमेंट्स। फ्लैटी हेलमेंट्स जो होते हैं वो फ्लैट वॉर्म्स होते हैं, बिल्कुल जो चपटे हैं होते हैं वो यही होते हैं, तो इनमें एनस नहीं होती। Which of the following statement is correct regarding cell membrane? इनमें से कौन सा कथन कोशिका झिल्ली के संबंध में बिल्कुल ठीक है? सबसे पहला, it is selectively permeable to some molecules present on either side of it. ये झिल्ली कुछ अणुओं के लिए चुनिंदा रूप से पारगम्य होती है, बिल्कुल ठीक है। आपको मैं बता दूं इसका दूसरा नाम ही सेलेक्टिवली परमिएबल मेम्ब्रेन है, यानी परगम्य झिल्ली है। ये क्या करती है, चुनिंदा रूप से परगम्य झिल्ली है, ये कुछ चीजों को अंदर आने देती है, कुछ चीजों को बाहर जाने देती है, पर सबको अंदर से बाहर या बाहर से अंदर जाने नहीं देती। तो फर्स्ट वाली बिल्कुल ठीक है। Water may also move across this membrane from lower to higher concentration. पानी भी इस झिल्ली से होकर गुजर सकता है, लेकिन यहां पर गलती कर दी, हमेशा हाई कंसंट्रेशन से लो कंसंट्रेशन में जाता है, उच्च सांद्रता से निम्न सांद्रता में जाता है, तो दूसरा गलत हो गया, केवल पहला ही सही है। Which form of leucoplast specializes in oil synthesis and storage? अवनी लवक यानी ल्यूकोप्लास्ट का कौन सा रूप है जो तेल को आ, मतलब जो ऑयल है उसको बनाने में भी मदद करता है, उसके भंडारण में भी मदद करता है, और कहाँ मिलता है? पोलन ग्रेन्स की सेल में मिलता है, यानी जो परागकण है उनके उनके अंदर उनकी परतों में मुख्य रूप से पाया जाता है। तो इसका आंसर है इलायोप्लास्ट। इलायोप्लास्ट फेमस ही है ऑयल स्टोरेज और सिंथेसिस के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, which cells also called neurilemma cells are the main glial cells in the PNS and play an essential role in the survival and functions of neurons. PNS क्या है? Primary nervous system, peripheral nervous system, sorry. आपसे पूछ रहा है कौन से सेल्स हैं, कौन सी कोशिकाएं हैं जिनको न्यूरिलेमा कोशिकाएं भी कहा जाता है, जो PNS peripheral nervous system, peripheral nervous system होता है जो आपके दिमाग और स्पाइनल कॉर्ड जो होता है, अस्थि रज्जु जो होता है, इनकी मदद करता है, जिसमें सारी नर्व्स आती हैं, उनको मुख्य रूप से उसमें कोशिकाएं हैं और न्यूरॉन्स के अस्तित्व और कार्य में एक आवश्यक भूमिका निभाता है। तो वो ऐसे कौन से हैं? तो ऐसे उनको बोलते हैं श्वान कोशिकाएं, श्वान सेल्स। तो ये आपका करेक्ट ऑप्शन हो गया ऑप्शन बी।
In which year did Walter Fleming coin the term chromatin for the stained substance found in the cell nucleus? दो चीजें आपको इंपॉर्टेंट पता लगी इस क्वेश्चन से। पहला, वॉल्टर फ्लेमिंग ने किस वर्ष में कोशिका के केंद्रक में पाए जाने वाले रंगीन पदार्थ के लिए क्रोमेटिन शब्द प्रतिपादित किया था? तो आपको पहली चीज पता लगी क्रोमेटिन वर्ड के बारे में सबसे पहले किसने बताया था? वॉल्टर फ्लेमिंग ने। दूसरी चीज जो पता लगी कौन से साल में? 1879 में। तो 1879 इसका करेक्ट आंसर हो गया। Which of the following statement is not correct regarding the liver? यकृत के संबंध में कौन सा कथन सही नहीं है? सबसे पहला, it is a red reddish brown gland, ये लाल भूरे रंग की एक ग्रंथि है, ये बिल्कुल ठीक है। It is situated in the upper part of abdomen on the left side, ये उदर के ऊपरी भाग में बाई ओर स्थित होता है, बिल्कुल गलत। ये बाई ओर स्थित नहीं होता, ये दाई ओर स्थित होता है, जो पेट है उसके राइट साइड पे स्थित होता है, तो यही बिल्कुल गलत है। इसके अलावा दो चीजें और भी हैं, सबसे बड़ी ग्रंथि होती है और इस ये निकालता है अपने अंदर से बाइल जूस, यानी कि आ, आप कह सकते हो पित्त रस, जो कहां पर स्टोर होता है? गॉल ब्लैडर के अंदर, पित्ताशय के अंदर। Identify an endoparasite found in animals, प्राणियों में पाए जाने वाले अंतः परिजीवी की पहचान कीजिए। ये बॉडी के अंदर ही मिलता है। ये आपका किसका एग्जाम्पल है? प्लेनेरिया का एग्जाम्पल है। ये जो पिक्चर है प्लेनेरिया की डाल रखी है, और प्लेनेरिया क्या है? Flat worm, platyhelminths, flat worms, चपटे कृमि है, ये बॉडी के अंदर ही मिलते हैं। चलिए फिर से बीमारी आ गई है और ये बता ये बताना है कि एक बीमारी कौन से ग्लैंड से रिलेटेड है। सबसे पहले हम बात करते हैं एडिसन रोग। एडिसन रोग जो है ये सीधा सीधा रिलेटेड है एड्रीनल ग्लैंड से। तो फर्स्ट जो हो गया वो हो गया ए। एड्रीनल ग्लैंड कौन सा हार्मोन निकालता है? एड्रीनलाइन हार्मोन निकालता है, जिसको इमरजेंसी के ग्लैंड्स या इमरजेंसी का हार्मोन बोला जाता है। अगला है हाशिमोटोस डिसीज। हाशिमोटो डिसीज जो है वो थायराइड ग्लैंड से रिलेटेड होता है। थायराइड ग्लैंड जिससे गोइटर नाम की बीमारी होती है अगर, और वो आयोडीन की कमी से होती है। तीसरा एक्रोमेगेली। एक्रोमेगेली जो है वो है आपका ग्रोथ हार्मोन से रिलेटेड। तो ग्रो एक्रोमेगेली जो है वो ग्रोथ हार्मोन से रिलेटेड होता है, तो थर्ड का सी हो गया। अगला है C R S I A D H, ये है वैसो वैसोप्रेसिन से रिलेटेड, तो इसका करेक्ट आंसर हो गया option A. As per the dietary guidelines recommended by doctors, the RDA for cholesterol intake in healthy adults and children above 4 years of age is dash. यानी चिकित्सक चिकित्सकों द्वारा अनुशंसित आहार संबंधित दिशा निर्देशों के अनुसार, यानी जो उन्होंने एक सेफ वैल्यू बता दी है कि जो चार साल से ऊपर के बच्चे हैं और जो आ, स्वस्थ एडल्ट हैं, जो बिल्कुल आपके वयस्क हैं, उनको एक दिन में कितने मिलीग्राम कोलेस्ट्रॉल लेना चाहिए या ले सकते हैं, तो वो है आपका 300 300 मिलीग्राम पर डे की जो है वो आरडीए है, वो लिमिट है।
In which of the following animal phylum is the body divided into head, thorax and abdomen? इनमें से कौन से जंतु है जिनका जो पूरी बॉडी है तीन जगह डिवाइड होती है, सर, वक्ष और उदर। तो ये तीन जगह जो डिवाइड होंगे, आप, आप अगर पिक्चर से ही आपको पता लगेगा ना, आपको बटरफ्लाई दिख रहा है। सबसे पहली बात बटरफ्लाई किसमें आती है? आर्थ्रोपोड्स में आती है, संघपादित में आती है। तो यही है आपका जिसके अंदर बॉडी तीन हिस्सों में डिवाइडेड होती है। Identify an organism that exhibits metagenesis. एक ऐसे जीव की पहचान करो जो मेटाजेनेसिस प्रदर्शित करता है। तो ये है आपका ओबेलिया, ये आप ओबेलिया देख सकते हो, ये मेटाजेनेसिस है। एक फेज होता है रिप्रोडक्शन के टाइम पे, तो मेटाफेजेस जो है, जो समय कांतरण है, वो कौन दिखाता है? वो ओबेलिया दिखाता है। ये पिक्चर आपको मैंने लगा रखी है। तो गाइज ये थे सारे biology के क्वेश्चंस। इसी के साथ वीडियो को एंड करते हैं और उससे पहले आपको फटाफट से रिव्यू देते हैं बैचेस का। द्रोणाचार्य बैच अवेलेबल है मैथ्स के लिए, जीएस का कंप्लीट बैच अवेलेबल है आपके पास। आप आज ही rbe एप्लीकेशन को डाउनलोड करके अपना रिक्वायर्ड बैच में Enroll कर सकते हैं। इसी के साथ टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना ना भूलें। हम लोग मिलेंगे अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए have a good day and good bye.